हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। My name is Sitara Yaseen and welcome back to another video. तो आज का जो हमारा टॉपिक है स्पेशली उन गर्ल्स के लिए जो काफ़ी ज़्यादा केयरिंग है अपनी स्किन को लेकर और वो डरती हैं किसी भी ऐसे वाइटिंग फार्मूला से कि उसका कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो आज जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इसके साथ कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। आप आंखें बंद करके ये वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हो और मैं ख़ुद इसको यूज़ कर चुकी हूँ तो मैं वही आपके साथ शेयर करूँगी। इसके अलावा मैं आपके साथ कोई भी ऐसी चीज़ शेयर नहीं करती जो मैं खुद बिना यूज़ किए आपके साथ ऐसा कुछ भी शेयर करूँ। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को लाजिम प्रेस कीजिएगा। इससे मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगी alovera jel. आप कोई भी मार्केट में से alovera jel ले सकते हो, किसी भी कंपनी की ले सकते हो, लेकिन आपने जो घर पे प्लांट होता है वो नहीं यूज़ करना, आपने मार्केट से ही लेना है और ये बहुत ही ईजीली हर जगह पर अब अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जो प्लांट होता है वो किसी की स्किन पे सूट होता है नहीं होता। दूसरा, उसको हम ज़्यादा दिन तक स्टोर करके नहीं रख सकते। तो इसको क्या है कि whiting cream हम बना रहे हैं तो कुछ दिन तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं। दूसरी बात इसके बेनिफिट की, बेनिफिट इसके बहुत ज़्यादा है। आपको मैं सिंपल सी एक बात बताऊं कि अगर आपकी स्किन पर लार्ज पोर्स हो रहे हैं, आप मोटे मोटे से होल बन जाते हैं, खुल जाते हैं आपकी स्किन, टाइम के साथ साथ वो ओपन होते जाते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत स्किन हमारी अजीब लगना स्टार्ट हो जाता है। अगर हम अपना मेकअप भी करते हैं तो उसमें भी वो काफ़ी अजीब अजीब से हमारे होल ओपन हुए हुए दिख रहे होते हैं, जिनसे हमारा मेकअप भी बहुत बुरा लगता है। तो ये उनको जाके रिपेयर करता है आपकी स्किन को, और जो लार्ज पोर्स है उनको ये छोटा छोटा करता जाता है। अगर आप इसको कंटिन्यू रखो तो आपकी स्किन को ये फ्रेश कर देता है। इसके बहुत सारी बेनिफिट हैं, एंटी एजिंग के लिए बहुत अच्छा है। तो अब मैं इसमें से लूँगी वन स्पून मैं इसमें से ले लेती हूँ। आप चाहो तो इसमें दो स्पून भी यूज़ कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा दिन। इसको मैं ज़्यादा दिन के लिए नहीं बनाती और इसको जब भी आप बनाओ इसको आप फ्रिज में ही निकाल कर बना कर रख सकते हो। अगर फ्रिज नहीं है तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आप इसको फ्रिज के बगैर भी बना कर रख सकते हो। बस आपने करना क्या है, इसको ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं करना। इसके बाद यहाँ पर मैं लूँगी whiting capsule. ये भी बहुत ही इजीली आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे। और क्योंकि मैंने वन स्पून के जितना alovera jel लिया तो मैं इसमें एक स्पून के जितना ही कैप्सूल ऐड करूँगी वाइटिंग का। अगर आप क्वांटिटी बढ़ाना चाह रहे हो तो आप इसमें उसके हिसाब से बना सकते हो। अगर आपने दो स्पून लिए हैं तो आप दो स्पून इसमें, दो स्पून अगर आपने alovera लिए है तो आप दो कैप्सूल इसमें ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मुझे वाइटिंग का एक ही कैप्सूल इसमें ऐड करना है क्योंकि मैं कुछ दिनों के लिए बना रही हूँ। तो इसको जल्दी से मैं कट करके इसमें ऐड कर दूँगी।
अब इसके बाद मैं एवियन के कैप्सूल यूज़ कर रही हूँ, जो कि आपको ये भी मेडिकल स्टोर से बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं 400 हंड्रेड के एवियन के कैप्सूल यूज़ करूँगी और इसका भी मैं वन ही कैप्सूल लूँगी। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप क्वांटिटी के हिसाब से बढ़ाना चाह रहे हो तो आप बढ़ाकर भी इसको बना सकते हो। आप इसको 10 दिन तक स्टोर कर सकते हो, 10 से 12 दिन तक। इससे ज़्यादा दिन हम इसको स्टोर नहीं करके रख सकते। तो इस तरह से इसमें से मैंने सिर्फ एक ही कैप्सूल लिया है। इस तरीके से कट करके इसमें एक कैप्सूल में ऐड कर दूंगी। और ये क्या काम करता है कि जो आपकी ड्राई डैमेज स्किन है उसको जाकर ये रिपेयर करता है और आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट बेबी स्किन जैसा बना देता है। तो इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जो भी मैं चीज़ें ऐड कर रही हूँ नेचुरल ingredients हैं और आपको काफ़ी फ़ायदा। अब इसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ ऑरेंज ऑयल। ये मैंने पंसार की दुकान से लिया था। आपको बहुत ही ईजीली अब ये ऑनलाइन भी मिल रहा है और ये किसी भी पंसार की शॉप से मिल जाएगा। तो ये इस तरह से ड्रॉपर में मुझे मिला था और इसके बेनिफिट भी बहुत बहुत ज़्यादा हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ऑरेंज ऑयल के जो बेनिफिट हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। आपकी वाइटिंग के लिए ये बहुत बहुत काम करता है। आप इसको सिर्फ़ और सिर्फ हाथों और पाँव पे, आ, अगर आपके पास और कोई क्रीम नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपके पास ऑरेंज ऑयल है, आप सिर्फ हाथ पाँव पे इसको यूज़ करते हो तो इससे काफ़ी हद तक हाथ पाँव का कलर चेंज हो जाता है, बहुत अच्छा हो जाता है। तो इसके मैं यहाँ पर ऐड करूँगी थ्री ड्रॉप। अब हम इनको जल्दी से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी बहुत ही अच्छी नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी एक क्रीम तैयार हो जाएगी। अब आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल क्रीम की फॉर्म में आ गए इसको मिक्स करने से। हो चुकी है। इसको आप डेली रूटीन में यूज़ कर सकते हो। आप इसको डे में, नाइट में, दोनों टाइम पे यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको जल्दी रिज़ल्ट चाहिए तो आप कोई भी अपनी night cream जो आप पहले से ही यूज़ करते हो उसे भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं गोल्डन पर्ल थोड़ी सी इसमें ऐड करूँगी आपके सामने। सिर्फ इतनी सी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ इसमें। और मैंने आपको बताया कि मैंने सिर्फ़ और सिर्फ वन स्पून के जितना alovera लिया था और उसमें मैं इतनी सी सिर्फ गोल्डन पर्ल ऐड कर रही हूँ। इसकी जगह पर आप कोई भी अपनी whiting cream ऐड कर सकते हो जो भी आप यूज़ करते हो पहले से, जो आपकी स्किन पे पहले से सूटेबल हो। तो इस तरीके से मैंने इसको इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपको जल्दी रिज़ल्ट चाहिए तो आप ये ऐड कर सकते हो। अगर आपको बिल्कुल भी इसमें और कोई whiting cream ऐड नहीं करनी, तो भी ये आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट देगा, आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें थोड़ी देर हम इसको फ्रिज में रखेंगे तो ये बिल्कुल अच्छी सी हमारी क्रीम बन जाएगी। थोड़ी देर हमने इसको बना के फ्रिज में रख देना है। अगर फ्रिज नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी किसी ठंडी जगह पर इसको स्टोर करके रख सकते हो। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर आपको लगा के चेक करा देती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें क्रीम जो है वो इस तरह से रह जाएगी। जैसे आप इसको स्मज करोगे अपने हैंड्स पे, अपनी स्किन पे, जैसे ही आप इसको लगाओगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता इसमें आपकी स्किन में अब्जॉर्ब होना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये डे में भी बेस्ट है, आप डे में भी इसको लगा सकते हो, बिल्कुल भी ये ग्रीसी नहीं है। तो बहुत मज़े की है, मैं इसको बहुत टाइम से यूज़ कर चुकी हूँ और मुझे अच्छा रिज़ल्ट मिला है, तभी मैं आपके साथ ये सब कुछ शेयर कर रही हूँ। तो आप गोल्डन पर्ल की जगह कोई भी अपनी whiting cream यूज़ कर सकते हो, जो भी आप शुरू से यूज़ करते आ रहे हो। तो इस तरीके से हमने अच्छी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हो कि बिल्कुल ये स्मज हो गई है, बिल्कुल भी ग्रीसी नहीं है। बहुत मज़े का इसका रिज़ल्ट है। आप ट्रस्ट मी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बाद में उसके रिज़ल्ट बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।